हेलो माय लवली बेकर्स, तो मेरे पास आया था रात को साढ़े आठ बजे आया था, वेडनेसडे को, ये थर्सडे को चाहिए था, ढाई किलो की केक चाहिए था। तो इसके लिए मैंने यूज़ की ही टेन इंच का ये केक टीन एक मेरे पास एक ही था, इसीलिए जल्दी में बनाना था। सुबह आठ बजे डिलीवरी था केक का, तो इतना बड़ा केक बना करके फिर ठंडा भी करना था और बच्चों का काम भी था, इसीलिए मैंने एक आठ इंच के केक टिन में भी थोड़ा सा जितना बैटर बच गया उसको भी बेक कर लिया था। और ये जो टेन इंच वाला केक टिन था उसमें मैंने जितना भी बनाई थी डोम शेप का हो गया था। मैं बैचेस में करती लेकिन टाइम नहीं था मेरे पास, इसीलिए मुझे इसको एक बार में मतलब बड़ा एक छोटा मिला करके केक को बनाना पड़ा। और केक मैंने वो बड़ा वाला को तीन लेयर में कट कर लिया, डोम शेप को निकाल करके छोटा वाला को दो लेयर में कट कर लिया। और ये मैं पहले केक बोर्ड पर क्रीम थोड़ा सा लगा लिया। और हाँ, इसके लिए हमें क्रीम यूज हुआ है पूरा मतलब ढाई किलो का था, इसीलिए नाइन हंड्रेड एट फिफ्टी से नाइन हंड्रेड ग्राम मैंने क्रीम यूज़ किए हूँ। और प्रीमिक्स मैंने पूरा यूज़ किया हूँ, पूरा एक किलो का प्रीमिक्स लिया हूँ। प्रीमिक्स ज़्यादा ली हूँ और क्रीम मैं कम यूज़ करती हूँ, इसीलिए केक ज़्यादा पसंद करते हैं सब। मैं इसी क्वांटिटी के हिसाब से क्रीम कम यूज़ की हूँ। और देखिए मैं वो जो छोटा वाला केक बनाई थी ना उसको मिडल में मतलब दो लेयर पहले बड़ा वाला दे दिया, फिर छोटा वाला को दे रही हूँ। और इसके साइड में मैं जो डोम शेप की केक निकाली थी ना उसको लगा रही हूँ। इसको लगाने से क्या होगा ना, केक की मतलब जितना बेस होना चाहिए हो जाएगा, और इसके साथ साथ हमारा जो मतलब क्रीम ज़्यादा नहीं जाएगा उसके अंदर, नहीं तो फिर वो पर्सन जो भी खाएगा उसको ज़्यादा क्रीम लगेगा, मतलब जो भी उस पोर्शन केक को खाएगा। तो इसीलिए मैं इस तरह यूज़ किया और उसके ऊपर लेयर भी इसी तरह ही दे दिया। और मैं टब मतलब टब के नीचे जो दो लेयर उसमें ही छोटा वाला केक यूज़ की हूँ, क्योंकि अगर हम नीचे देंगे ना तो वो स्प्लिट होने का ज़्यादा चांसेस है। मैं इस तरह बनानी नहीं चाहती थी लेकिन टाइम नहीं था, इसीलिए क्या करें, कभी-कभी मजबूरन ऐसा ही बनाना पड़ता है। और पता नहीं लोग क्या सोचते हैं, इतनी जल्दी जल्दी में केक ऑर्डर दे देते हैं और इतना बड़ा बड़ा सोचते हैं शायद चुटकी में हो जाता है केक, इसीलिए छोटा वाला हो तो ठीक है मैनेज हो जाता है, लेकिन बड़ा वाला के लिए दिक्कत होता है ना, क्योंकि ढाई किलो का केक मतलब आप सोचिए। और मतलब इसी तरह ही चाहिए था, अगर टायर में केक चाहिए होता तो अच्छा होता, मतलब बड़ा सा केक बनता, लेकिन एक ही केक चाहिए था, इसीलिए मैंने इसको साइड में क्रीम लगा लिया और फिर वो हार्ड वाला स्क्रैपर लेके स्क्रैप कर लिया और कम्बिंग जो मेरा प्लास्टिक वाला आता है उसको लेकर के कम्बिंग कर लिया। और अभी मैं यूज़ कर रही हूँ मालास का ग्लेजिंग जेल। अभी मैं केक को फ्रीज़ में स्टोर कर लिया और फिर ग्लेजिंग जेल मैंने चार बड़ी चम्मच और एक छोटी चम्मच ले रही हूँ, क्योंकि आधा किलो के लिए मैं यूजुअली एक चम्मच लेती हूँ तो हो जाता है। और ढाई किलो का था, बड़ा केक बना था। मैं नहीं चाहती थी कि वो जेल कम पड़ जाए और बाद में मुझे फिर से बनाना पड़े, इसीलिए मैं एक साथ ज़्यादा ले लिया और अगर बचेगा तो फ्रिज में स्टोर करके रख लेंगे। और येलो कलर में बना रही थी, पाइनएप्पल केक का ऑर्डर था तो इसीलिए मैंने येलो कलर का वो जेल फ़ूड कलर तीन ड्रॉप ऐड कर लिया। यूजुअली तो एक ड्रॉप में हो जाता है, लेकिन ये ज़्यादा क्वांटिटी का था तो लाइट ना आए केक मतलब वो जेल का कलर, इसलिए मैंने तीन ड्रॉप ऐड कर दिया। अभी हमें यूज़ करना है पाइपिंग बैग। पाइपिंग बैग इस स्प्रेड करने के लिए अभी ज़रूरी है क्योंकि ये बड़ा वाला केक है। और हाँ, आप जब क्रीम भी स्प्रेड कर रहे हैं ना, पाइपिंग बैग इस बड़ा वाला केक के लिए यूज़ कीजिए, नहीं तो फिर ये अच्छी तरीके से नहीं होगा। मैंने जिस तरह ऊपर भी आज क्रीम लगाई, स्पैचुला से यूजुअली मैं करती हूँ, लेकिन अगर आप पाइपिंग बैग यूज़ करेंगे ना तो इजीली हो जाएगा। देखिए मैं पाइपिंग बैग लेकर के ये स्प्रेड कर लिया और मेरा जो प्लास्टिक वाला स्क्रैपर है पतला वाला, इसको मैंने लेकर के एक ही बार में स्प्रेड कर लिया और अच्छी तरीके से फिनिशिंग भी हो गया। और बड़ा वाला केक के लिए हमें कोई दिक्कत भी नहीं हुआ। ये ट्रिक आप फॉलो कीजिए, बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी हो जाएगा। और साइड में मैं थोड़ा सा ड्रिप्स बना रही हूँ ताकि केक का लुक को और भी बढ़ाए और कहीं पर बड़ा कहीं पर छोटा, इस तरह करके मैंने बना लिया। और आप बहुत सारे पूछ रहे हैं ये स्क्रैपर मैंने कहाँ से लिया हूँ, मैं ऑनलाइन ही ख़रीदी थी। ये अमेज़न और फ्लिपकार्ट दोनों पर अवेलेबल है, आप केक स्क्रैपर करके सर्च कर लीजिए और मिल जाएगा। मतलब सामने नहीं आएगा ना, बीच बीच मतलब अंदर अंदर आप जाएंगे ना तो मिल जाएगा केक का स्क्रैपर। इसका प्राइस भी ज़्यादा नहीं है। और मैं छोटा वाला star nozzle लेकर के साइड में बॉर्डर बना लिया वाइट कलर में और नीचे भी बना रही हूँ। और पहले मैं ऊपर नीचे बनाई, फिर अगर क्रीम बचेगा तो फिर मैंने सोची कि ये थोड़ा सा मोटा बना लेती हूँ क्योंकि केक का साइज़ बहुत बड़ा था, अगर डबल में बनाऊँगी तो अच्छा दिखेगा। और अभी मैं ले रही हूँ एक एन टू की nozzle और पाइपिंग बैग में भर दिया हूँ और वाइट कलर में इसको सिर्फ आठ में बना लिया छोटा छोटा, उसके ऊपर रोसेट। ज़्यादा बड़ा रोसेट नहीं बनाना है, छोटा छोटा उस बॉर्डर के ऊपर बनाना है। अभी मैं सोची इसको थोड़ा सा हाईलाइट करते हैं, इसके लिए थोड़ा सा हल्का हल्का मैंने क्या किया ना, वो रेड कलर का जो स्प्रे कलर आता है उसको मैंने स्प्रे कर कर रही हूँ। और आपको केयरफुली स्प्रे करना है ताकि ये चारों तरफ ना जाए। और अभी मैं डार्क कंपाउंड लेकर के इसको छोटी छोटी चप करके माइक्रो में मैंने तीस तीस सेकेंड करके एक मिनट में इसको पूरा मेल्ट कर लिया। देखिए सर्दियों का मौसम है तो चॉकलेट मेल्ट होने में थोड़ा टाइम भी लगता है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अभी मैं ले रही हूँ एक ओ एच पी सीट, उसमें हमारा जो मेल्टेड चॉकलेट है इसको मैं स्प्रेड कर रही हूँ। और देखिए स्पैचुला की हेल्प से स्टेप वाला जो नाइफ़ होता है, पैलेट नाइफ होता है ना, उसकी मदद से मैं वो स्प्रेड कर रही हूँ हमारा वो चॉकलेट। और इसको टैप कर रही हूँ ताकि ये पूरा स्मूथ सी सिल्की सी दे हमारा वो सेप। और इसको सेमी सेट होने के लिए फ्रीज में मैंने रख लिया तीस से एक मिनट के लिए। आपको हाथ लगाकर चेक करना है, ये पूरा हार्ड ना हो और पूरा रनी भी ना हो, हाथ पर ना लगे, उसको सेमी सेट बोलते हैं। और होने के बाद मैं स्टार का जो कुकी कटर है उसको लेकर के मार्क करके इसको इस तरह उल्टा करके मैं अभी इसको फ्रीज में रख रही हूँ, नीचे एक ओ एच पी सेट दे करके। रात को इतना बना करके मैं सो गई थी, साढ़े ग्यारह बज गया था। तो सुबह फिर से उठ करके काम घर की निपटा करके मेरी बेटी को स्कूल भेज करके फिर मैं काम पर ये लग गई। और देखिए जितना भी हमारा स्टार्स निकला ना उतना मैं निकाल लिया और फिर इसको केक के ऊपर अभी मैं लगा रही हूँ। हाँ, मेरा एक डाउट है, आपको अगर पता है ना प्लीज़ मुझे हेल्प कीजिए ना। मेरा मैं जब जेल स्प्रेड करती हूँ ना, मतलब तीन चार घंटे के बाद मेरे Cakes में क्रैक्स आने लगती है। पता नहीं ऐसा क्यों होता है, पहले नहीं होता था, अभी अभी हो रहा है कि मैं सोची कि मेरी जो आ, क्रीम ना ज़्यादा मैं ओवर हुई कभी कभी हो जाता है बेटर की वजह से, काम की वजह से मैं इधर उधर हो जाती हूँ तो इसके वजह से, लेकिन वो इसका रीज़न नहीं है क्योंकि क्रीम अगर परफेक्टली व्हिप्ड भी होता है ना तब भी होता है। क्यों होता है मुझे पता नहीं, कोई अगर आप जानते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और थोड़ा सा मैं वो स्ट्रॉबेरी का रोल लेकर के क्रीम लगा करके इसके ऊपर चिपका लिया और चेरी दे करके इसको हाईलाइट कर लिया। अभी मैं स्प्रे कर रही हूँ, मेरी जो था सिल्वर स्प्रे और गोल्डन स्प्रे दोनों को मैं स्प्रे करके इसकी इसको और हाईलाइट करूँगी। ये सब करने के बाद हमें स्प्रिंकल करना है हमारा गोल्डन स्प्रिंकल जो छोटा वाला बल्स आता है। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आ रही तो लाइक कर लीजिए, बहुत से बहुत शेयर कीजिए। और अभी मैं नीचे थोड़ा सा क्रैक्स आ गया था ना, मैं जिस तरह बोली तो मैं चोको चिप्स लगा रही हूँ ताकि हाइड हो जाए। ये लगाने से केक की लुक ना और भी बढ़ गई। इस केक को मैंने फोर्टीन हंड्रेड में सेल किया। आप जितना अपना हाफ किलो का केक देते हैं उसका पाँच गुना ले लीजिए। इस बड़ी बड़ी Cakes में ज़्यादा प्रॉफिट होती है। Thanks for watching.